देखिए ये है मटर गोश्त। मटर आए और मटर गोश्त ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। इतनी आसान और इजी recipy है, एकदम बहुत बढ़िया, जो खाने में इतनी टेस्टी लगती है। और आप इसको मेहमानों में और अपने घर के लिए, बच्चे बड़े सब इतने शौक़ से खाते हैं, बहुत ज़्यादा। आजकल हरी हरी मटर तो चलती हैं और चल रही हैं। आप देखो एक बार इस recipy को बना के कि ये इतनी बेस्ट और इतनी अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा। एक बार हमारे तरीके से ज़रूर बनाएं। चलिए अब हम देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अब हम बनाते हैं एकदम इजी, बिल्कुल घर घर में बनने वाला मटर गोश्त। ये हमने लिया है 500 ग्राम गोश्त, ये बोम का गोश्त है। और हमने तीन मीडियम साइज़ की प्याज, दो लहसुन और एक इंच अदरक का टुकड़ा, ये हमने मिक्सी ग्राइंडर में पीस लिया था। इसको बारीक पेस्ट बना लेना है तीनों चीज़ों को एक साथ। आप चाहो तो प्याज का अलग और अदरक लहसुन का अलग बना सकते हो, वो आपके ऊपर है। मैं तो तीनों चीज़ों को मिक्सी में ग्राइंड कर लेती हूँ। ये हम अपने गोश्त में डाल देंगे अच्छे से। और अब हम जो भी स्पाइस मसाला खाना पसंद करते हैं अपने हिसाब से, अब हम वो डाल देंगे इसमें। ये हमने लिया है नमक, और नमक आप अपने हिसाब से डालें जितना भी आप खाना पसंद करें। कम डाल सकते हो, बाद में और डल जाएगा अगर कम रहेगा। ये हमने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हो जो भी आप खाना पसंद करते हो। और ये हमने एक पिंच हल्दी पाउडर डाला है। हल्दी इसमें ऑप्शनल है, आप चाहो डाल सकते हो वरना स्किप भी कर सकते हो। ये हमने दो चम्मच धनिया पाउडर डाला है बस, और ज़्यादा कुछ नहीं डालना है हमें। और इसमें हमें ऑयल डालना है, जो भी आपके घर में ऑयल खाते हैं आप लोग वही ऑयल इस्तेमाल करें इसमें। और ये देखिए हम तीन बड़े चम, चम्मच ऑयल डाल देंगे इसमें। सरसों का ऑयल है ये, हमारे घर में मस्टर्ड ऑयल ही खाया जाता है, हम इसी का यूज़ करते हैं। अब ऐसे अच्छे से इसे मिक्स करें और हमें कुछ भी नहीं डालना है इसमें। और अब हमें इसके कवर कर देंगे और हमें इसको तीन चार सीटी के बाद खोल लेना है, इससे कि जब ये हमारा गोश्त गल जाएगा फिर हमें इसको भूनना है बस, ज़्यादा हमें कुछ नहीं करना है। ये देखिए हमारे कुकर में तीन चार सीटी आ चुकी हैं, चार सीटी आ चुकी हैं और अब हम इसे खोल लेते हैं। हमारा गोश्त अच्छे से गल गया है, बिल्कुल बहुत अच्छे से एकदम गल गया है। अब हम इसको अच्छी तरीके से भूनेंगे, ठीक है, जब तक कि इसका ऑयल अलग से रिलीज़ ना हो जाए। साइडों में जब तक ऑयल ना दिखे हम तब तक इसे भूनेंगे। ये थोड़ा सा मीट मीट मसाला है पाउडर, आप इसको डाल दो, इससे क्या होगा कि इसका टेस्ट और दुगना हो जाएगा। अब हम इसको ऐसे ही भूनते जाएंगे अच्छी तरीके से।
जब तक के साइडों में से तेल दिखना शुरू ना हो जाए। और हाँ, अब आप वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो अगर आपको अच्छी लगती है तो, और हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। हमारा गोश्त अच्छे से भुन चुका है। अब ये हमने मटर लिया है, 500 ग्राम ही हमारा मटर है और ये मटर अच्छे से हमने फ्रेश है एकदम मटर, हमने अच्छे से इसको वॉश कर लिया है। अब हम ये इसमें डाल देंगे अपने गोश्त में। हमने मटर इसमें डाल दिया है और आप जित पानी डालें इसमें अपने ज़रूरत के हिसाब से, कि जिससे कि मटर गल जाए और जितना आप शोरबा रखना चाहते हैं इसके अंदर। ये थोड़ा हल्का ढीला सा ही अच्छा लगता है, ज़्यादा खुश्क नहीं। आप चाहो तो खुश्क भी बना सकते हो, लेकिन हमने इसमें एक गिलास के करीब पानी डाला है। और ये हमने दो हरी मिर्च बारीक वो टुकड़ों में काट ली थी, वो डाल दी। अब ये देखिए इसमें हमारे 2-3 सीटी आ चुकी हैं और हमने ये खोल लिया है। थोड़ी देर के लिए ऐसे ढको जिससे कि साइडों में तेल आ जाए। अब इसको देखो चलाओ अच्छे से। अभी हमारा मटर अच्छे से गल चुका है बिल्कुल, हमें ऐसा ही चाहिए था। और आप चाहो तो अगर आपको ये ज़्यादा शोरबा नहीं चाहिए तो आप थोड़ा सा इसे खोल के पका सकते हो, इससे क्या है शोरबा इसका कम हो जाएगा। लेकिन हमारे घर पे थोड़ी ढीली सब्ज़ी खाना पसंद करते हैं, इसलिए मैं थोड़ी शोरबे वाली बनाती हूँ। ये देखो कितना मिनटों में एकदम बन के तैयार हो गया। कुछ भी इसमें मेहनत नहीं है, एकदम इजी है, हर कोई बना सकता है। जिस पे खाना बनाना ना भी आता हो वो भी इसको बना सकता है बिल्कुल। और ये मटर गोश्त इतना टेस्टी लगता है बहुत ज़्यादा, एक बार हमारे तरीके से ज़रूर बनाएं। ये देखिए हमारा अच्छे से हमने डिश में कर लिया है। अब हमें इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालना है। ये देखिए आप देखने में भी कितना यम्मी लग रहा है ना। एक बार ज़रूर बनाएं हमारे तरीके से, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।